हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? आज हम जा रहे हैं दूध की एक नई Recipe बनाने। तो हमने ले लिया है एक लीटर दूध, उसको हमने चढ़ा दिया है उबलने के लिए। देखिए, हमने इसे दूध को जलाते हुए आधा घंटा हो चुका है और ये दूध थोड़ा सा अब गाढ़ा होने लगा है। तो हमको इसी तरह इसे चलाते रहना है। देखिए, उबलते उबलते इतना गाढ़ा हो चुका है। तो हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है, वरना ये नीचे से चपक जाएगा और इसकी स्मेल भी बेकार हो जाएगी। इसके लिए हमें इसे इसी तरह बीच बीच में चलाते रहना है। इसमें डालेंगे हम शक्कर डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर हमें ज़्यादा मीठा चाहिए तो हम इसमें ज़्यादा शक्कर डालेंगे, वरना हमें अपने हिसाब से इसमें शक्कर डाल देना है। तो हमने इसमें डाला है 300 ग्राम के करीब हमने शक्कर डाली है इसमें और इसके अंदर हमने तीन चार बूंद इसमें मैंने केवड़ा वाटर डाला है ताकि इसकी खुशबू और अच्छी हो जाए। आप चाहें तो वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं, रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं इसमें और इलायची पाउडर भी हमने इसमें डाला है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब इसमें हम डालेंगे मैदा। अब इसे भी हमें अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि एक भी लम्स ना रहे, उस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। देखिए हमारा और ये गाढ़ा हो चुका है। हमें चारों तरफ से निकालते हुए इसे एकदम बीच में कर देना है। देखिए चाशनी की तरह होने लगा है। इसमें मैंने एक चम्मच मिल्क पाउडर भी डाल दिया है। अब इसको भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमें लगातार इसे चलाते रहना है। देखिए हमारा पूरा किनारे से छूटने लगा है। दोस्तों ये Recipe बहुत ही एकदम आसान है, आप कोई भी इसे ट्राई कर सकते हैं, इसे बना सकते हैं। देखिए हमारा एकदम से हो चुका है। देखिए ये लग रहा है कि पूरा एकदम हम चम्मच से जब उसको ऊपर से नीचे की तरफ गिराते हैं, तब जब चम्मच से सारा कुछ गिरने के बाद और बीच में थोड़ा सा रुकने लगे तो समझ लो कि हमारी चाशनी पूरी तैयार है।
देखिए, ये लग रहा है ना, ऐसा चम्मच में रुक जा रहा है, पूरा नहीं गिर रहा है। चाशनी हमारी तैयार है, हम थोड़ी देर इसे और भून लेंगे। देखिए, अब हमारा ये पूरा एकदम अच्छे से पक चुका है। अब हम एक प्लेट में नारियल यानी गरी को कद्दूकस कर लेंगे और उस बैटर को जो हमने अभी बनाया था वो देखिए ठंडा होने के बाद कितना अच्छा एकदम से हो चुका है। अब इसको निकालेंगे बैटर को उसमें से और जो हमने कद्दूकस किया हुआ नारियल है उस पर हम डालेंगे इसको और इसमें अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको मिला लेंगे पूरा अच्छी तरह से, सान लेंगे एकदम अच्छी तरह से। मावे में गरी को एकदम अच्छी तरह से हमें सान लेना है। ये मावे और गरी की एक अच्छी सी Recipe है। आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और सबको पसंद भी बहुत आती है। तो हमने अच्छी तरह से इसे सान लिया है। देखिए हमारा जो भी हमने मावा जलाया था, मतलब जो भी हमने मावा को पकाया था, वो देखिए वो कितना अच्छा सा, एकदम अच्छा सा बड़ा सा डो बन चुका है। अब इसमें से हम थोड़ा सा डो लेंगे और इसे गोल गोल अपने हथेली की सहायता से करेंगे और करने के बाद इसे हम कोट कर लेंगे उससे कद्दूकस किए हुए गरी से। तो ये हमारे एकदम गरी और मावा वाले लड्डू बन जाएंगे। तो आप चाहें तो अपने हिसाब से ये बड़े-बड़े भी बना सकते हैं। वैसे छोटे-छोटे बच्चे लोग को बहुत पसंद आते हैं, तो हम मैंने इसका साइज़ छोटा रखा है। तो आप इसी तरह से उसमें से थोड़ा सा बैटर लीजिए और लेने के बाद उसे गरी में इस तरह घुमाते हुए मावा और गरी का लड्डू बना लीजिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आपको वीडियो लगी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देखिए हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। तो आप भी ये Recipe को बनाएं और आपके अनुभव मेरे साथ शेयर करें और आपका कैसा बना है वो भी बताएं। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट भी अच्छे अच्छे करें, अपने दोस्तों में शेयर भी करें और आप मेरे चैनल पे विज़िट भी कर सकते हैं। मैंने बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ डाल के रखी हैं। तो चैनल पे जो लोग पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा।
बेल आइकन को भी दबा लीजिए। Thanks for watching. Bye. अल्लाह हाफिज़।